इधर लखनऊ से खबर, UP में विदेशी निवेश योगी सरकार लाने जा रही है। ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2023 के जरिए ये निवेश होगा UP में। बंसल न्यूज ने मंत्री जयवीर सिंह से बातचीत की। उन्होंने कहा कि विदेश दौरा बहुत सकारात्मक रहा। हम, हमारी टीम ने निवेशकों से चर्चा की और दोनों ही देशों में निवेश को लेकर रोड शो किया गया। पच्चीस हजार करोड़ रुपए का एमओयू साइन हुआ।
उत्तर प्रदेश में निवेश बढ़ाने को लेकर UP सरकार फरवरी में ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का आयोजन कर रही है, जिसके लिए उत्तर प्रदेश के कई कैबिनेट मंत्री और तमाम सीनियर आईएएस अफसरों का जो है विदेश दौरा संपन्न हो चुका है। और इसी विषय पर हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश के पर्यटन एवं संस्कृति मंत्री जयवीर सिंह जी से और समझेंगे कि आखिर वो जापान और दक्षिण कोरिया की यात्रा पर जो गए थे, कैसी रही उनकी यात्रा। सर, आप जापान और दक्षिण कोरिया की यात्रा पर गए थे निवेशकों से बात करने के लिए, कैसी यात्रा रही?
पहले तो योगी जी और उनकी टीम को पूरी बधाई कि उन्होंने जो एक प्लान किया ग्लोबल इन्वेस्टर समिट 2023, उसके बहुत ही आश्चर्यजनक और अचंभित परिणाम हम लोगों को देखने में विदेशों की धरती पर मिले। आदरणीय योगी जी के प्रति, आदरणीय मोदी जी के प्रति जो सद्भाव, आत्मीयता और एक लग रहा है कि इनके रहते देश में हमारा जो पूंजी निवेश भारत में हम करेंगे, उन कंपनियों या निवेशकों को ऐसा लगता है कि हमारी जो इनके रहते जो तमाम ऐसे कानून थे जो उद्योगों को प्रभावित करते थे, लाल फीताशाही को डेवलप करते थे, एक परिवेश नहीं बन पाता था निवेश का, उसको समाप्त करने का काम किया है। उनको लगता है कि उनके रहते लॉ लॉ एंड ऑर्डर का कोई इशू प्रभावित नहीं करेगा। उनको लगता है कि जो इंसेंटिव्स, जो स्कीम्स, जो सब्सिडीज प्रदेश सरकार के द्वारा दी जा रही हैं, वो निश्चित रूप से धरातल पर उतरती हुई नजर आएंगी। तो एक विश्वास की भावना उनके बीच पनपी है। और खासकर दक्षिण कोरिया और जापान, जहां हमारी टीम, हमारे साथ आदरणीय मंत्री आशीष पटेल जी भी थे, अमित मोहन प्रसाद जी एसीएस के रूप में थे, ACS Jewar airport authority Arunveer Singh ji थे हमारे साथ, adviser to CM GN Singh साहब थे जो ड्रग कंट्रोलर ऑफ इंडिया पहले रहे हैं, और अन्य तमाम अधिकारियों की टीम थी। तो उसी का परिणाम था कि हम लोग दोनों देशों में रोड शो किए, जीटी हम लोगों ने द्विपक्षीय टेबल वार्ताएं भी की, तमाम अलग अलग भी उद्योगपतियों, पूंजीपतियों, निवेशकों के साथ हमारी वार्ता वहाँ के दूतावासों के माध्यम से संपन्न कराई गई और बहुत ही सकारात्मक देखने को मिला। और उसी का परिणाम था कि पच्चीस हजार करोड़ से अधिक के एमओयू हम लोग करा के ले आए और लगभग पचास हजार करोड़ के एमओयू होने की संभावना के अंतर्गत पाइपलाइन में, जो मुझे लगता है कि निश्चित रूप से ये हमारा 10 से 12 फरवरी जब हम ग्लोबल इन्वेस्टर समिट कर रहे होंगे उससे पहले वो भी मैच्योर हो जाएंगे।
तो ये थे उत्तर प्रदेश के पर्यटन एवं संस्कृति मंत्री जयवीर सिंह, जिन्होंने अपने दौरे के बारे में बात करते हुए बताया कि पच्चीस हजार करोड़ का एमओयू ये लोग जापान और दक्षिण कोरिया के दौरे के समय साइन कर चुके हैं, यानी वहां समझौता हो चुका है। साथ ही साथ पचास हजार करोड़ के जो है एमओयू साइन होंगे जब ये ग्लोबल इन्वेस्टर समिट होगी, तो कुल मिलाकर पचहत्तर हजार करोड़ रुपए अगर दो देशों से आ रहे हैं तो जाहिर सी बात है ऐसे अन्य देशों से भी जहां दौरे हुए आएंगे और निश्चित रूप से ये उत्तर प्रदेश के लिए एक बड़ी बात होगी। कैमरा पर्सन सत्येंद्र कुमार के साथ आलोक राय, बंसल न्यूज, लखनऊ।